नमस्ते, मैं सुनील और आप देखना शुरू कर चुके हैं Bihar samachar. सुबह सुबह की खास खबरें आपके लिए लेकर आए हैं। बिहार बोर्ड से दस हजार स्कूल अब ऑनलाइन होंगे। हम आपको आज बताएंगे बिहार की प्रमुख खबरों को, चाहे वह बात राजनीति की हो या फिर नौकरी की हो, गांव की सरकार के लिए हो या रोजगार के लिए हो, तमाम खबरों से हम आपको कराएंगे अपडेट। चाहे बात आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की हो, वार्ड सदस्यों की हो, मुखिया जी की हो, या फिर बिहार के बीपीएससी शिक्षकों के लिए हो, या फिर नियोजित शिक्षकों के लिए हो, आशा कार्यकर्ता या फिर विद्यालयों से जुड़ी खबर हो, तमाम खबरों से हम आपको अपडेट कराएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे आग्रह है कि चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए खबरों की सिलसिला हम शुरू करते हैं। बिहार के नियोजित शिक्षकों को फिलहाल और इंतजार करना होगा। राज्यकर्मी बनने के लिए शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा देनी होगी, लेकिन उससे पहले बिहार कैबिनेट में मुहर लगने के बाद आपको परीक्षा के लिए सरकार जो है, शिक्षा विभाग जो है वह बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को भेजेगी। यानी जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा बिहार के नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा ली जाएगी और पास करने के बाद राज्यकर्मी की दर्जा मिलेगा। लेकिन सबसे पहले कैबिनेट की मुहर लगनी बाकी है और उसी का फिलहाल इंतजार भी शिक्षक कर भी रहे हैं, लेकिन अभी फिलहाल शिक्षकों को इंतजार ही करना होगा। इधर बात आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका की कर लें तो आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका को भी फिलहाल इंतजार करना होगा। कम से कम एक माह जरूर और इंतजार आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को करना होगा, तब सरकार की ओर से बहुत बड़ा तोहफा मिलने की संभावना जताई जा रही है। इधर बिहार में शैक्षणिक कैलेंडर, परीक्षा की कैलेंडर जारी कर दी गई है। मैट्रिक की परीक्षा कब होगी, इंटर की परीक्षा कब होगी, जैसा कि आपको मैंने पहले ही तिथि से अवगत करा दिया था अपने वीडियो में। तो इधर बता दें कि बिहार बोर्ड से दस हजार स्कूल ऑनलाइन जुड़ेंगे। मॉडल पेपर के साथ परीक्षा की तैयारी को मिलेगी अध्ययन सामग्री। दस हजार तीन सौ चौंतीस माध्यमिक व उच्च माध्यमिक स्कूल राज्य राज्य भर में इससे जुड़ेंगे। तीस लाख से अधिक विद्यार्थी शामिल होंगे मैट्रिक और इंटर परीक्षा में। इधर वेबसाइट से मॉडल पेपर नहीं करना पड़ेगा अब डाउनलोड, क्योंकि ऑनलाइन बच्चे जुड़ेंगे।
स्कूल जुड़ेगा, यानी कि बिहार के दस हजार तीन सौ चौंतीस माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों को ऑनलाइन सिस्टम से जोड़ा जाएगा। इसके लिए बिहार बोर्ड ने सभी स्कूलों में लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम की स्थापना की है। इसके माध्यम से मैट्रिक और इंटर के परीक्षार्थियों को मॉडल पेपर उनके स्कूल में ही उपलब्ध कराया जाएगा। इसके अलावा बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए एनसीटीईआरटी के सभी विषयों का स्टडी मटेरियल ऑनलाइन उपलब्ध होगा। विषयवार वीडियो, ऑडियो के साथ शिक्षा सामग्री डिजिटल फॉर्मेट में उपलब्ध रहेगी। तो यह एक बड़ी पहल बिहार बोर्ड के द्वारा किया जा रहा है विद्यार्थियों के लिए। इधर गांव की अगर बात कर लें तो गांव में बैंक शाखाओं की तरह काम कर सकता है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, यानी कि पंचायत में बैंक की शाखा खोलने का केंद्र से आग्रह करने वाली बिहार सरकार को उत्तर मिला है कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक यानी I P B, I P P B इसका सर्वोत्तम विकल्प है। वित्त मंत्रालय के department of financial, financial services यानी डीएफएस ने कहा है कि बिहार की सभी पंचायतों तक किसी न किसी माध्यम से बैंकिंग सेवा पहुंच रही है। इधर बिहार के नियोजित शिक्षकों और बीपीए शिक्षकों के लिए एक बड़ी खबर अभी-अभी निकल कर आई है कि बिहार के नियोजित शिक्षकों और बीपीए शिक्षकों को यानी अध्यापकों को एचआरए के लिए आपको ऑप्शन चुनना होगा, जिसके लिए लिंक शायद जारी भी कर दी गई है, जिसमें आपको चुनना होगा कि आप सरकार के द्वारा बनाए जाने वाले घरों का इस्तेमाल करेंगे या खुद का करेंगे, ये तय एचआरए के लिए करना होगा। यानी और जब आप चुन लीजिएगा तो आपका एचआरए आपके खाते में नहीं बल्कि मकान मालिक के खाते में वो एचआर हर महीने चले जाएंगे। तो यह एक शिक्षा विभाग की बड़ी पहल कही जा सकती है। तो इधर हम आपको बता दें कि बिहार के लिट्टी चोखा जो कि बहुत बिहार में प्रसिद्ध है, दूसरे राज्य वाले इसका नाम भी लेते हैं, तो बिहार के लिट्टी चोखा को जीआई टैग की तैयारी है। भोजपुर कृषि विज्ञान केंद्र करेगा आवेदन। अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिलने से व्यवसाय भी बढ़ने की बात की गई है। खान पान के मामले में बिहार की पहचान लिट्टी चोखा को अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिलेगी। लिट्टी चोखा को जीआई टैग दिलाने की तैयारी हो रही है। इसके लिए सबौर स्थित बिहार कृषि विश्वविद्यालय अंतर्गत आने वाले भोजपुर के कृषि विज्ञान केंद्र ने पहल भी की है। तो इधर हम आपको बता दें कि बीएड डिग्रीधारी बाईस हजार प्राथमिक शिक्षकों को हाई कोर्ट से राहत नहीं मिली है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला दिया है। अब नौकरी पर संकट बताई जा रही है। एनसीटीई 28 जून 2018 की अधिसूचना को गैर कानूनी ठहराया है। राज्य सरकार के अधीन प्राथमिक स्कूलों में बीएड डिग्री पर नियुक्त करीब बाईस हजार शिक्षकों की नौकरी पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। पटना हाईकोर्ट ने पहली से पांचवीं कक्षा तक के शिक्षकों को कोई राहत नहीं दी है, लेकिन अभी खबर ये निकल कर आ रही है कि बीएड डिग्रीधारी जो शिक्षक हैं वह अपने बचने की भी उपाय ढूंढ रहे हैं और अपनी अगली कदम भी उठाएंगे ताकि उनकी नौकरी बच जाए। आखिर वह क्या कदम है, आप इंतजार कीजिए, हम आपको जरूर बताएंगे। इधर डेंटल सर्जनों की भर्ती करेगा अब बिहार तकनीकी सेवा आयोग। राज्य के सरकारी अस्पतालों में डेंटल सर्जनों की नियुक्ति बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से की जाएगी। बीते दिन राज्य कैबिनेट में मिली मंजूरी के बाद स्वास्थ्य विभाग ने बिहार दंत चिकित्सा सेवा संशोधन नियमावली दो हज़ार तेईस की अधिसूचना भी जारी कर दी है। यानी कि बिहार में लगातार कार्य जारी है। इधर देश में पहली बार ट्रांसजेंडर रेशमा बनी पटना विश्वविद्यालय सीनेट का सदस्य, यानी राज्यपाल एवं कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने ट्रांसजेंडर रेशमा प्रसाद को पटना विश्वविद्यालय की सीनेट का सदस्य मनोनीत किया है। उनका मनोनयन तीन वर्षों के लिए किया गया है। रेशमा प्रसाद देश की किसी विश्वविद्यालय में सीनेट सदस्य बनने वाली पहली ट्रांसजेंडर हैं। राज्यपाल का यह फैसला निश्चित रूप से ट्रांसजेंडरों के सामाजिक और शैक्षणिक उत्थान में महत्वपूर्ण फैसला है। इससे अन्य ट्रांसजेंडरों को शैक्षणिक रूप से आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। इधर उज्ज्वला योजना के इकतीस तक करानी होगी केवाईसी। हम बता दें कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना पीएमयूवाई के ग्राहकों को निर्बाध रूप से सब्सिडी का लाभ देने के लिए उपभोक्ताओं को इकतीस दिसंबर से पहले ई केवाईसी कराना होगा। इसके माध्यम से ग्राहकों के आधार लिंक बायोमेट्रिक केवाईसी सत्यापन किया जाएगा। तय अवधि में ई केवाईसी की ई केवाईसी नहीं कराने की स्थिति में संबंधित ग्राहकों की सब्सिडी पूरी तरह से रोक दी जाएगी। सरकार के निर्देश के बाद पेट्रोलियम कंपनियों ने अपने एलपीजी डीलरों के माध्यम से ई केवाईसी कराने को लेकर ग्राहकों को निर्देशित भी किया है। तो इसमें हम आधार कार्ड जरूरी माना गया है। इधर आर्थिक अपराध में शामिल सौ वेबसाइटों पर प्रतिबंध, यानी कि आपको बता दें केंद्र, केंद्र सरकार ने संगठित अवैध निवेश और अंशकालिक नौकरी के नाम पर धोखाधड़ी करने वाली सौ से अधिक वेबसाइट को बंद कर दिया है। एक आधिकारिक बयान में कहा गया है कि इन वेबसाइटों का संचालन विदेश में बैठे लोग कर रहे हैं, इसको लेकर इसको प्रतिबंधित किया गया है। इधर शिक्षकों के लिए लगातार कई तरह की सख्ती बरती जा रही है। विद्यालयों में शैक्षणिक कार्य में सुधार हो, बिहार में शिक्षा के सुधार हो, इसके लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं। इसी के अंतर्गत बेतिया से एक खबर निकल कर आ रही है कि शिक्षक अब सुबह शाम अपनी उपस्थिति की फोटो भेजेंगे। कक्षा लेने में भाग रहे शिक्षकों पर विभाग में कसा है शिकंजा।
दक्ष कक्षा लेने से गायब मिल रहे थे जिले के, यानी कि बेतिया जिले के विश्वविद्यालयों के शिक्षक। विभाग ने दिया है कड़ा निर्देश। साढ़े नौ बजे सुबह ईमेल आईडी पर फोटो भेजने की बात आई है। तो इधर हम आपको बताते चले कि पूरे बिहार में इन दिनों नौ बजे से चार बजे तक विद्यालय संचालित किए जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि साढ़े तीन बजे बच्चों की छुट्टी कर देनी है और साढ़े तीन बजे से चार बजकर पंद्रह मिनट तक दक्ष कक्षा चलाने का निर्देश है और शिक्षकों की छुट्टी का समय पाँच बजे निर्धारित की गई है, जो एक दिसंबर से संचालित किए जा रहे हैं। इधर अड़तालीस घंटे में सौ से भी ज़्यादा शिक्षकों ने नौकरी छोड़ दी है, यानी बिहार लोक सेवा आयोग से हाल ही में नियुक्त हुए शिक्षकों ने इस्तीफा देना शुरू कर दिया है। इसमें शिक्षा विभाग में खलबली मच गई है। तो इधर बिहार में राजनीतिक सरगर्मी भी तेज हो गई है। मुख्यमंत्री के स्वस्थ होते ही उन्होंने साफ बयान दिया है कि जल्द ही इंडिया गठबंधन में सब कुछ तय हो जाना चाहिए और मुख्यमंत्री के ठीक होने से सभी लोगों में खुशी की नज़र, खुशी भी नज़र आ रही है। तो यह थी आज की प्रमुख खबरें जो आपके लिए खास खबरें थी। कैमरे के पीछे हैं मिस्टर साहिल। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।